हुली के पवित्र त्योहार पर कुछ बदमाशों द्वारा नशे में गाउं में जाकर कहर बरसाया बुजुर्ग महिला एवं बच्चे सहित दर्जनों लोग इस समय गंभीर हैं ग्रामीडों द्वारा थाने में दिया धर्ना आपको बतादू दिनेश पूर थाना शेतर में से मातर तीन किलो मीटर दूर खटोला नमबर दो में गाउं में लोग होली काउटसव मना रहे थे अचानक दरजनों बदमाश मामूली कहा सुनी पर गाउं में घुसकर लाठी डंडे से प्रहार किया जिसमें बुजुर्ग महि गदार पर मेडिकल करायर जा रहा है और सक्त से सक्त कारिवाही की जाएगी जो मामला है इसकी गोर्मिन्दा करता हूँ, मेरे संग्यान में मामला नहीं था, बाद में मुझे संग्यान में पता चला है कि कम से कम 50-100 व्यक्ति गाउं में आके एक कोने से गाउं के एक छोड से दूसरे छोड तक लाठी, डंडे, तलवार और उनके हाथ में पाटल, निकल वगेरा थी, जिस प्रकार से उन्होंने गाउं में हमला किया, मानो एक साउथ की पिक्चर में उन्होंने जो देखा, उस प्रकार से हमला किया, बहुत ही ज्यादा उन्हें चोटे आए गाउं की महिलाओं को, उनको यह भी नहीं देखा, इतनी भी सरम नहीं आई, कि गाउं लोग बताए जा रहा हैं मोतिपूर राधाकांदपूर रामभाग छेत्र के डीजे लगा हुआ था डांस कर रहे हैं और और गाओं का साथ खटोला का विए सभल हुआ का मेरे संग्यान में आया है की लड़ाई का मुद ने का मैरे संग्यान में पूर नियंग है यहां तक मुझे पता चला उन्होंने फिर अपनी लड़के बुला लिए यह इमाम लगवा था अभी तक हमें बुलाये था दो बज़े के लगवग एससाब ने कि दो बज़े आना पड़ेगा आपको और बाकी बारतालाब होगी अभी पांच बज़े का समय है कुछ समय बाकी है मेरे नाम ध्रम सिंग ह साम कि है को लिए के बाद सब अपने घरों में थे तो तीन लोग आए कंवा मोती पुरसाइट के तीन लोग थे तो इन्होंने मैंला के साथ की बत्तेमी जी तो उन्होंने महिलां विरूत किया और जो महिलां ने थोड़ा उनको थपड़ अपड़े भी मार दिये अब महिलाओं के साथ बत्ते मीजी करेंगे तो होगा होगा ऐसे बहुत करेंगे करेंगे मारेंगे तो होता क्या है उसके बाद वह लड़कों ने क्या है अपनी पूरी सांतियों को बुला लिए लगभा चालीस पचास सा ने हम यहाँ पर आए हैं ताने में आया है एसो साब ने आस्वासन दिया है यह दोसियों के लाप कारवाई की जाएगी जो लोग आये थे बाहरे बदमाजद करते कि लोग कौन ते कास आए यह हमारे चेत्रे के इसे यह मोतीपूर और रामबाग रामबाग रामभाग चेत हम यह चाहते हैं यह दोस्तों को कारवाई करते हुए उनको जेल भेजा जाए मेरा हिमान सब्सक्राइब लोग तो मुझे आए मुझे खींचने लगे मेरे हस्बेंड मुझे बचाया तो उन्हें पाठल खचक दिया यहां पर और मेरे छोटे-छोटे बच्चे और हम बहु अब हम इनसाब चाहते हैं अब हम गरीब लोग क्या कर लेंगे कामाने वाले हमारे हमारे हर से दो जनाव हमारे बच्चे भूंक मरेंगे क्या अतने चोटे बच्चे हैं पिंकी देवी के ब साद चछी मेरे हैं चेडशाद के निक पोशीस की थी एफर ने रोका तो मिरे पापा को मारा उनोगों ने मेरे पापा आइस सुन पढ़े हैं बहुत कंडिसन खाराब है अनकी अब बता हम इतने गरीब हैं अब क्या करें इस ले मेरे चाची को भी पूच्छा को भीमारा इतना कुछ ने भी नहीं दिया और लगड़ी से और फाइरिंग भी कि उन लोगों ने चाकु से पीछे से भी बार कर रहे थे पूलिशे क्या चाहते हैं हम इंसाफ चाहते हैं हम इंसाफ मिले अपका क्या नाम सुनीता सर मेरा नाम महन सिंग है और मैं बुक्षा संगठन का ध्यक्षूं और ये हमारे समाज के बुक्षा संगधावी के लोग हैं और निर्मम तरीके से यहां पर कुछ लोग टेक्टर ट्राली में भर कर आए और खटोला नंबर दो में जो भी इने मिला लड़की हो चाहें छोटे बच्चे हो एक बच्ची को उपर भी उठाया कहने पर इनोंने बड़ी मुश्कल से छोड़ा और जो भी मतलब घर में मिल उनको इनोंने बहुत बुरी तरीके से मारा बच्चों को लेडिस मिल जाए बुड़ी माता मिल जाए सबको मतलब इनोंने बे रहमी से बे दड़ी से मारा इस परकार से इन लोगों ने आकर यहां पर आतंग मचाया तो मैं यही कहना चाहता हूँ आपके चैनल के माध्यम से बुख्षा समदाय के लोग मतलब बहुत सीधे होते हैं और इन्हें इंसाब मिलना चाहिए और जब तक इन्हें इन्साब नहीं मिलेगा जब तक हम धरने पर बैठे रहेंगे इन लोग कोई पुराना दिश्मान है यह अचानक घुट करें लोग यह इसी चैतर के हैं डिनेशपुर च्छेतर के हैं मुतियापूर्से और कोछ रामभाग के और कोछ आधा करवाई की पुलिस ने सब्धा कोई कारवाई नहीं किये और इन्होंने दूब जी बुलाया था तो हम इसी प्रकार प्रदर्शन करते रहेंगे जब तक इंसाब नहीं मिलेगा तीन जो ब्यक्ति हैं उन्हें मतलब रैफर किया रखा है उन्हें गंबिर हालत में चोट लगी हुए और एक लेडिस भी उनमें और आप देखे रहें किस प्रकार से इन लोगों ने हमारे साथ ह मार पीट की है और हम इसकी घुननिंदा करते हैं